चलिए तो सर इसके अंदर क्या क्या हमने देखा था, हमने बेसिक ज़्यादा कुछ नहीं, जस्ट स्टार्ट किया था। हमने पहले समझा कि सर प्रेफरेंस शेयर क्या होता है। प्रेफरेंस शेयर का सिंपल सा मतलब होता है जब डिविडेंड देने का टाइम आता है, यानी प्रॉफिट जब बांटना होता है आपस में सभी लोगों को, तो पहले प्रेफरेंस शेयर होल्डर को दे दिया जाता है पैसे, फिर बचते हैं तो इक्विटी शेयर होल्डर को दिया जाता है। दूसरा, प्रेफरेंस शेयर के आगे एक फिक्स परसेंटेज होता है, और लॉ ने यह भी कहा है कि प्रेफरेंस शेयर को रिडीम करना है कितने सालों में, 20 सालों में हमें प्रेफरेंस शेयर को रिडीम करना ही करना है। कुछ एक कंडीशन में ये 20 साल की जगह पे 30 साल अप्लाई हो जाता है, जैसे आपका फाइनेंस कंपनी और इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी। ये हमने कुछ थ्योरी देखा था। कंडीशन क्या है sir, must be fully paid up होना चाहिए, यानी आप कोई रिडीम कर रहे हो पार्टली पेड अप है तो पहले उसको फुल्ली पेड अप बनाओ और फिर रिडीम करो उसको। इसके बाद सर रिडीम कहाँ से कर सकते हैं हम, कैपिटल रिजर्व अकाउंट जो हम भी रिडीम करेंगे, जितना प्रेफरेंस शेयर हमें रिडीम करना है उसके बराबर फेस वैल्यू हमें एक सीआरआर यानी capital redemption reserve account create करना होगा, या फिर अगर कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व क्रिएट नहीं कर पा रहे हो तो फ्रेश इशू करना पड़ेगा प्रेफरेंस शेयर या फिर इक्विटी शेयर। हाँ, अगर आपको सीआरआर जो क्रिएट करना है उसके लिए आपके पास जनरल रिजर्व है, आपके पास फ्री रिजर्व है, और इन्हीं जगह से आप क्या कर सकते हो, अपना सीआरआर क्रिएट कर सकते हो। सिक्योरिटी प्रीमियम का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता इसको क्रिएट करने में। सोर्सेज बताया था, जो डिस्ट्रीब्यूशन, जो हम डिविजुअल जो डिस्ट्रीब्यूट करेंगे उस प्रॉफिट को लेंगे, या फिर फ्रेश इशू, या फिर दोनों ही लेके चल सकते हैं। एक एग्जांपल लिया था कि भैया हम क्यों करते हैं, बेसिकली देखो होता ऐसा है कि कोई भी कंपनी अगर अपने शेयर्स को बाय कर लेगी तो उसका ऑब्वियस है कि शेयर कैपिटल कम हो जाएगा, और जैसे ही शेयर कैपिटल कम होगा तो कंपनी का जो बैलेंस्ड है वो बिगड़ जाएगा। तो इसलिए हम क्या करते हैं, शेयर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल को खरीदने से पहले हम एक सीआरआर क्रिएट कर देते हैं, और सीआरआर का इस्तेमाल कहाँ होता है, सिर्फ एक ही जगह हो सकता है, दैट इज बोनस इशू, और उससे वो क्या होता है, कंपनसेट हो जाता है। इसके सोर्सेज की मैं बात कर रहा था, सोर्सेज दो ही, या तो फ्रेश इशू से करो या फिर आपको क्या करना है सर, जैसे मैं फॉर एग्जांपल बोलूं कि मैंने डिसाइड किया कि मैं टेन परसेंट प्रेफरेंस शेयर कैपिटल और रुपीस है मेरे पास सपोज करो दस हजार, तो अगर दस हजार मुझे प्रेफरेंस शेयर रिडीम करना है तो मुझे पता है सीआरआर कितना बनाना पड़ेगा। क्वेश्चन साइलेंट है तो आप सीआरआर बनाओगे, दैट इज आप पूरे दस हजार रुपए का सीआरआर बनाओगे। लेकिन अगर मैं कहता हूं इसको रिडीम करना है टेन परसेंट प्रीमियम पे, तो अब तो भैया हमें दस हजार नहीं देना, दस हजार से ज्यादा देना है, क्योंकि दस हजार पे दस परसेंट, तब भी हमारा सीआरआर बनेगा सिर्फ इतना ही। यानी सीआरआर का कंडीशन है फेस वैल्यू के बराबर बनाना, ना कि कितने पैसे उसको रिटर्न करेंगे उतना बनाना। आज देखेंगे प्रीमियम वाले पॉइंट को भी हम देखेंगे। सीआरआर बनाने के लिए एंट्री क्या होता है, जनरल रिजर्व टू सीआरआर और preference share to preference share holder. इसका मतलब है प्रेफरेंस शेयर अमाउंट ड्यू हो गया और preference share holder to bank payment हो जाएगा। और हमने इससे ज्यादा कुछ <coughs> नहीं किया था इसके अंदर। तो आज एक हम क्वेश्चंस भी करेंगे और फिर कुछ कॉन्सेप्ट फिर से दोबारा से एक बार journal entry की तरफ हम चलते हैं, कॉन्सेप्ट करते जाएंगे, ठीक है। चलिए, करने से पहले मैं थोड़ा सा आपको आ, कुछ एक केसेस करा दूं जिससे आपको बिल्कुल कंफर्म हो जाए, फिर क्वेश्चन करने में थोड़ा इंटरेस्टिंग बनेगा हमारा ये केस नंबर वन, क्योंकि इसमें से क्वेश्चन आना पक्का रहता है लगभग लगभग। मैंने twelve percent preference share capital redeem करना है। अब यहाँ रुपीस मैंने डाल दिया वन लाख, ठीक है, rupees one lakh. General reserve में हमारे पास पैसा पड़ा हुआ है, सपोज करो अस्सी हजार। जनरल रिजर्व में हमारे पास अस्सी हजार है। बैलेंस, बैलेंस या फिर मैंने कहा for the purpose of company fresh issue rupees eighty thousand या फिर eight thousand equity share at ten each. आपको ये क्वेश्चन प्रेफरेंस शेयर रिडीम करके सिंपली दिखाना है। तो जो प्रेफरेंस शेयर हमें रिडीम करके दिखाना है, इसको बहुत सिंपल तरीके से देखते हैं कि सर रिडीम करने के लिए सबसे पहले आपको सोर्स का अरेंजमेंट कर लो। यहाँ सोर्स का मतलब आपको आ, मतलब तैयारी, काइंड ऑफ कह सकते हो आप, तैयारी करना है कि भैया कितने हमारे होंगे। सर आपने इशू में क्वेश्चन नंबर फाइव जर्नल की वाली एंट्री कट कर दी उसकी, आप उसमें रिकॉर्डेड में देखो, अभी मैं बता दूंगा अनिकेत, आपका जो डाउट आ रहा है ना मैं बता दूंगा अभी आपको, ठीक है, <laughs> अभी मैं बता दूंगा, पहले हम एक बार इस पे फोकस कर लेते हैं, अभी के अभी मिल जाएगा आपको। तो मैं सिंपली बताऊं तो हमें ना टोटल जो पैसा चाहिए वो चाहिए एक लाख रुपए का इंतजाम, यानी जितने का प्रेफरेंस शेयर होता है, तो हमें चाहिए टोटल एक लाख। अब भैया एक लाख में से हमें सीआरआर, एक तो हमें सीआरआर बनाना है, या तो ऐसा हो जाए कि सारा सीआरआर बन जाए या फिर हमारा दोनों मिला के बन जाए।
अगर हमने फ्रेश इशू कर दिया तो प्रायोरिटी फ्रेश इशू को देंगे हम। अगर फ्रेश इशू कर दिया ना तो प्रायोरिटी किसको देंगे हम? फ्रेश इशू। और फ्रेश इशू में या तो आप इक्विटी शेयर कर सकते हो या इसके बदले प्रेफरेंस शेयर कैपिटल भी फ्रेश इशू कर सकते हो। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देखा जाए तो फ्रेश इशू आठ हज़ार किए हैं, दस रुपए का है, तो हमने फ्रेश इशू तो अस्सी हज़ार तो हमने इंतजाम कर ही लिया, लेकिन लॉ क्या कहता है आपको हंड्रेड परसेंट इंतजाम करना है। तो एक लाख में से अगर अस्सी हज़ार का अरेंजमेंट हो गया तो बचे कितने? तो बीस हज़ार आप सीआरआर बनाओगे। सीआरआर कितने बनाओगे? बीस हज़ार, यानी दोनों का मिला के फेस वैल्यू को इक्वल अमाउंट बनना जरूरी है। अब जो journal entry हम क्रिएट करेंगे, पहली जो journal entry करेंगे हम सर दैट इज हम करेंगे सीआरआर क्रिएट करने का। सीआरआर क्रिएट करने का क्या होगा? General reserve account, general reserve account debit to CRR. CRR है क्या? कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व, ये एक रिजर्व का नाम है। जो जनरल रिजर्व के पैसे हैं हमने ट्रांसफर कर दिए सीआरआर में, और कितने करने होंगे मुझे sir? That is twenty thousand only आपको सीआरआर में पैसे डालने होंगे। बीइंग क्या लिखोगे sir? Being general reserve amount transfer to, आप मैंने थोड़ा शॉर्ट फॉर्म में लिखा है, आप पूरे फुल फॉर्म में लिख लेंगे उसको। अगली एंट्री देखा जाए तो फ्रेश इशू करा हमने, तो भैया फ्रेश इशू की एंट्री कर देते हैं। तो फ्रेश इशू जो करते हैं हम सिंपल, इसमें ऐसा नहीं कि पार्टली मांगेगा, बैंक टू शेयर एप्लीकेशन, और कितने शेयर होंगे यहाँ पे? अस्सी हजार। अगली एंट्री होगा शेयर एप्लीकेशन, बस सिंपल। यहाँ तक के एंट्री अगर आप देखते हो ना तो इसका मतलब पता है क्या होता है, जस्ट हमने अभी तैयारी करी है कि हमने पहले एक कैलकुलेशन लगा लिया कि कितना सीआरआर बनेगा, कौन सा फ्रेश इशू होगा, उसके बाद उसकी journal entry कर दी। अब ये रिडम्पशन की एंट्री नहीं है, ये बिफोर रिडम्पशन हमें ये चीजें देखनी पड़ेगी, चेक करनी पड़ेगी। जैसे ही रिडम्पशन स्टार्ट होगा, सर वीडियो बीच बीच में पॉज हो रही है, इस समझ में नहीं आता। नहीं, आप सिर्फ एप्लीकेशन से भी कर सकते हैं, जरूरी नहीं है कि अलॉटमेंट भी हो। जस्ट वेट, एक मिनट रुक जाइए सर, कहना है कि एक कमेंट था सर सीआरआर बीस हजार कैसे बना? भाई आपको अरेंज कितना करना था, क्वेश्चन ध्यान से समझिए, आपको अरेंजमेंट कितना करना था, एक लाख। अब हम प्रायोरिटी देंगे, अगर फ्रेश इशू है क्वेश्चन में तो फ्रेश इशू पहले देखेंगे। तो क्वेश्चन खुद ही कह रहा था कि हम अस्सी हजार के तो फ्रेश इशू करेंगे, तो अगर एक लाख का अरेंजमेंट में अस्सी हजार फ्रेश इशू हो गया तो सीआरआर कितना बनाना पड़ेगा, बीस हजार, जितने बैलेंस बच जाएंगे। ठीक है, मैं अभी चार पांच एग्जांपल लूंगा, इसके अकॉर्डिंग आ गया। पहली एंट्री ये हो गई जनरल रिजर्व से। दूसरी एंट्री, अब स्टूडेंट का कहना है शेयर एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट कर दे, आप कर सकते हो, आप इसकी डायरेक्ट एंट्री भी कर सकते हो, bank account debit to equity share capital, बात खत्म, यानी शेयर एप्लीकेशन, शेयर एप्लीकेशन करते ही जाना है, वो भी आप कर सकते हो। ठीक है, इसके बाद अब जो हम थर्ड एंट्री करने हैं that is ये रिडम्पशन की एंट्री। तो पहले हम du करेंगे, बोलेंगे भैया preference share twelve percent preference share capital account debit, और टू हम बुलाएंगे प्रेफरेंस शेयर होल्डर। इस एंट्री का मतलब है कि जो हमने आपको इशू के टाइम पे प्रेफरेंस शेयर क्रेडिट किए थे, जब हम आपके इस पैसे वापस करेंगे तो वो हम शेयर ले लेंगे। तो देते टाइम पे जब क्रेडिट होता है और वापस लेते टाइम पे क्या होगा, डेबिट। तो क्या हो गया, preference share capital account debit to preference share holder. अब आपके सभी के नाम तो पॉसिबल नहीं है ना कि journal entry में लिखें, राम ने भी लिए होंगे, मोहन ने भी लिए होंगे, श्याम ने लिए भी लिए होंगे, तो हम एक कॉमन नाम सबको दे देते हैं, that is preference share holder. ये क्या हो गया, अमाउंट ड्यू हो गया। बीइंग क्या लिखोगे sir, being preference share holder का अमाउंट हमने ड्यू कर दिया। ड्यू मतलब होता है हमने इनके पैसे देने हैं। कितने देने हैं सर, एक लाख ही देने हैं। कितने देने हैं, एक लाख। अब इसका पेमेंट कर देंगे। That is कैसे होगा हमारा, प्रेफरेंस शेयर होल्डर डेबिट कर दो क्योंकि ये लाइबिलिटी बना था, और टू में जब पेमेंट करोगे तो ऑलवेज आपका बैंक अकाउंट जो होगा वो खत्म होगा, उसे क्रेडिट से किया जाएगा। तो एक लाख रुपए और एक लाख रुपए। बीइंग क्या लिखोगे बताओ सर, बीइंग लिखेंगे हम preference share holder amount paid. आपने प्रेफरेंस शेयर होल्डर का अमाउंट क्या करा, पेड कर दिया। ठीक है, यहां तक हर बच्चों को क्लियर है तो मैं एक थोड़ा सा और स्टेप बढ़ाऊंगा, प्रीमियम वाले पॉइंट को लेके आऊंगा। बता दीजिए यहां तक सभी स्टूडेंट को क्लियर है? फिर मैं कुछ कुछ पार्ट्स इसके अंदर ऐड करता जाऊंगा और फिर आपको समझ में आता जाएगा। क्लियर सभी स्टूडेंट को?
क्लियर है। चलिए सेम क्वेश्चन रखते हैं हम और नेक्स्ट पेज पे चलते हैं और इसके अंदर थोड़े से मैं पार्ट ऐड कर देता हूँ, क्योंकि ये आपने ट्वेल्थ में नहीं पढ़ा तो इसको ज़्यादा स्पीड में ले जाना मुझे नहीं लगता कि ठीक रहेगा। सर क्या ऐड करेंगे, थोड़ा सा देखो अब इसके अंदर क्या ऐड करते हैं। मैंने कहा equity share issue ten rupees each at premium, at premium ten percent. क्या आपको डिफरेंस समझ में आया? क्या कहना है कि भैया जो इक्विटी शेयर जो हम दे रहे हैं वो हम अब ऐसा नहीं है कि हम आठ हज़ार शेयर आठ हज़ार रुपये ही लेंगे, उस पर दस परसेंट एक्स्ट्रा चार्ज करेंगे। मीन्स कि आप जब फ्रेश इशू करोगे तो फ्रेश इशू करते टाइम पे आपको अस्सी हज़ार तो मिलेंगे शेयर कैपिटल के और प्लस मिलेंगे सिक्योरिटी प्रीमियम के कितने, आठ हज़ार। दैट्स वाई आप टोटल जो रिसीविंग करोगे वो एटी एट थाउजेंड करने वाले हो। ये क्लियर हुआ? ठीक है, कितने रिसीविंग करोगे, एटी एट थाउजेंड। तो क्या हमारे पास पहले पॉइंट डाउट में आता है कि सर हमें अरेंजमेंट करना है, कुछ बच्चों के माइंड में ऐसा ख्याल चल रहा होगा कुछ कि सर अरेंजमेंट करना है तो हमारे ना फ्रेश इशू जो है एटी एट आ गया और इसके अंदर हम डाल सकते हैं बारह। अगर जो बच्चे इस तरीके से सोच रहे हैं वो बिल्कुल गलत सोच रहे हैं, क्योंकि हमें फ्रेश इशू में भी सिर्फ फेस वैल्यू काउंट करना है, प्रीमियम का कोई लेना ही देना नहीं है। इसका मतलब सर यहाँ पे भी कितना होना चाहिए, एटी थाउजेंड ही होना चाहिए, और यहाँ पे भी कितना होना चाहिए, ट्वेंटी थाउजेंड होना चाहिए। यानी करेक्ट आंसर इसका जो पहले था वही रहने वाला है, यही करेक्ट आंसर है, यही रहेगा, इसके अंदर कोई बदलाव नहीं होगा। भले ही आपको पैसे ज़्यादा मिल रहे हैं। आप ना सीआरआर या फिर आप जो अमाउंट क्रिएट कर रहे हो उसको पैसे से मत कंपेयर करो, उसे कैपिटल वैल्यू से कंपेयर करो। कैपिटल वैल्यू मतलब फेस वैल्यू से। नाउ इसके अंदर सर क्या सारी एंट्री सेम होगा? एग्जैक्टली सारी एंट्री सेम होने वाली है, बस एक एंट्री चेंज हो जाएगी। यहाँ पे जो आपने पैसे लिखे हैं दैट इज आपके आ जाएंगे यहाँ पे एटी एट थाउजेंड, एटी एट थाउजेंड, और यहाँ पे एक और ऐड हो जाएगा सिक्योरिटी प्रीमियम एट थाउजेंड, और ये आ जाएगा एटी एट थाउजेंड बस। और नथिंग इज चेंज, पूरे क्वेश्चन में कुछ चेंज नहीं होगा। मेरे क्वेश्चन में जो चेंज हुआ आपने देख लिया, और आंसर में भी कोई चेंज नहीं होगा। आप बोलोगे तो मैं सिर्फ आंसर में जितना पार्ट चेंज हुआ है उस पार्ट को मैं थोड़ा अलग कर देता हूँ ताकि आपको याद रहे ये कि भैया इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ चेंजेस यही हुए हैं। देखिए बताइए समझ में आया? पिछले क्वेश्चन में आप देखेंगे सर एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन था, बस इसके अंदर एक पार्ट ऐड ऑन किया कि हमने जो फ्रेश इशू किया वो किस पे किया, प्रीमियम पे। तो उसका इम्पैक्ट देखा जाए तो हमारे कैलकुलेशन पे नहीं पड़ता, बस उसका इम्पैक्ट कहाँ पड़ा हमारा, इन दो journal entry में, इन दो journal entry में।
एसपी डेबिट तो एसपी होगा लास्ट में लास्ट का भी देखते हैं आरिफ, अभी हम जितने केसेस में करा दूं फिर आप पूछिएगा जो आपके डाउट बच जाएंगे, ठीक है ना। क्योंकि अगर आपने पहले थोड़ी बहुत वीडियो से देखा है या क्लासेस ली है तो डेफिनेटली आगे के क्वेश्चंस आएंगे। मैं बिल्कुल सिंपल सिंपल तरीके से धीरे धीरे इसको लेके चलूंगा। चलिए अगेन मैं एग्जाम्पल नंबर थ्री लेने जा रहा हूं यहाँ पे। पहले दो एग्जाम्पल अगर आपको क्लियर हो गया तभी थर्ड एग्जाम्पल भी आपको समझ में आएगा। सर क्या ऐड ऑन करने वाले हो इसके अंदर? इसके अंदर देखो मैं क्या ऐड ऑन करने वाला हूं। At ten percent premium, at ten percent, थोड़ा इसको चेंज करते हैं स्पेस बना, टेन परसेंट प्रीमियम, ठीक है, at ten percent premium. Sir अब थोड़ा सा वर्किंग नोट और सारी चीज़ें एट ऑल मैं चीज़ों को लेके चलूँगा यहाँ पे शुरू से, ठीक है। क्या आपको क्वेश्चंस में क्या ऐड ऑन किया ये दिख गया? इसको करें कैसे करना है, यानी सर सोर्सेज के अंदर देखा जाए तो हमें प्रेफरेंस शेयर कैपिटल को जो पेमेंट करना है दैट इज एक लाख रुपए करना है कैपिटल वाले को सिर्फ, और हमें प्लस उन सिक्योरिटी प्रीमियम भी उनको देना है दैट इज आपका दस हजार। तो टोटल जो पेमेंट जाएगी वो जाएगी एक लाख दस हजार। अब इसको दो पार्ट में आप तोड़ के समझना, इसको आप दो पार्ट में सोचना। दो पार्ट में कैसे sir? Now first one is, एक तो हमारा सिर्फ फेस वैल्यू लेके चलेंगे इधर, और एक इधर लेके चलेंगे हम क्या, सिक्योरिटी प्रीमियम। सर अच्छे से पता चल रहा होगा आपको सिक्योरिटी प्रीमियम कितने हैं और जो फेस वैल्यू कितने हैं। और जो हम पहले वर्किंग नोट कर रहे थे ना, वो हमें करना पड़ता है सिर्फ और सिर्फ फेस वैल्यू के, ना कि सिक्योरिटी प्रीमियम के लिए। अभी जो हम सीख रहे हैं, बाद में सिक्योरिटी प्रीमियम का भी आएगा तब देखेंगे। तो अगर हम देखें यहाँ पे सर, तो यहाँ पे फिलहाल के लिए हमारे पास फ्रेश इशू जो है, fresh issue, fresh issue, fresh issue जो है दैट इज वो काउंट होगा अस्सी हजार। तो आपको जो बैलेंस बच गए, जो बैलेंस बच गए, मैं नीचे लिख देता हूं, बैलेंस बच गया ट्वेंटी थाउजेंड, ये कहाँ से लोगे आप? जनरल रिजर्व से। तो सर ये तो बिल्कुल पहले जैसा ही हो गया, बस आपने क्या करा, सिक्योरिटी प्रीमियम को थोड़ा सा अलग कर दिया। अब क्या पहली journal entry यही रहेगी? हाँ बिल्कुल, आप बीस हजार journal entry बना रहे हो तो फर्स्ट एंट्री सेम रहेगी। क्या सेकंड एंट्री में कोई चेंज आएगा? बिल्कुल आएगा, क्योंकि जो फ्रेश इशू आप करने जा रहे हो वो आप प्रीमियम पे नहीं कर रहे हो, आप सिंपली कर रहे हो। तो फ्रेश इशू जब आप सिंपल कर रहे हो तो यहाँ पे क्या बदलाव होगा सर? बैंक के अंदर जो एंट्री आएगा वो दैट इज आएगा आपका अस्सी हजार। बैंक के अंदर जो एंट्री आएगा वो कितने आएंगे? अस्सी हजार, अस्सी हजार और अस्सी हजार और एटी थाउजेंड। यहाँ तक बात समझ में आई? अब ये दोनों एंट्री बदल जानी है, ये एंट्री बदल जानी है, इसको मैं हटा ही देता हूँ, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत किसी स्टूडेंट को, यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं? प्रॉब्लम। अब हम क्या करेंगे सर, प्रेफरेंस शेयर होल्डर को du करेंगे। तो यानी सर कैसे du करा जाएगा ये देख लीजिए। अच्छा। अब आ रही है वॉइस, चेक कर लीजिए, शायद अब आ गई होगी वॉइस आपको, चेक कर लीजिए। हाँ क्लियर है, मैं ये भी देख लूँ कहाँ से क्लियर है। वॉइस प्रॉब्लम पाँच पचपन छप्पन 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 छप्पन।
चौवन मैं दोबारा समझा देता हूँ, ठीक है, मैं अगेन रिपीट कर देता हूँ यहाँ से जो क्वेश्चन था हमारा। क्वेश्चन मैं क्या कह रहा था कि हमारा जो क्वेश्चन है कि 12% प्रीमियम जो प्रेफरेंस शेयर था वो कितना था, 1 लाख, हमें वापस खरीदना है, लेकिन जो खरीदेंगे वापस वो सिंपल नहीं खरीदेंगे, उसके ऊपर 10% ब्याज लगा के खरीदेंगे। तो 10% जो ब्याज लगाया हमने, ब्याज कह दिया मैंने प्रीमियम पे। तो जनरल रिजर्व में मेरे पास ऑलरेडी अस्सी, अस्सी हजार रुपए, लेकिन मैंने डिसाइड किया कि यार हम ना फ्रेश इशू भी कर लेते हैं, दैट इज 8,000 रुपए। तो यहाँ पे क्या देखा, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल के पैसे वापस करने 1 लाख, प्रेफरेंस सिक्योरिटी प्रीमियम के तो टोटल इतने देने हैं। तो ऐसा नहीं है कि आपको पूरा इंतजाम करना है 1,10,000 का, सिक्योरिटी प्रीमियम को तो अलग कर दो। अब अगेन आ जाओ 1 लाख जो फेस वैल्यू है, 1 लाख के लिए फ्रेश इशू 80,000 कर रहे हो 20,000, यानी सिनेरियो हमारा सेम रहा। अब पहली एंट्री में कोई चेंजेस नहीं है, दूसरी एंट्री के अंदर क्या चेंजेस होगा, फ्रेश इशू आप नॉर्मल कर रहे हो तो दूसरी एंट्री, तीसरी एंट्री में भी कोई चेंजेस ऐसा नहीं है। तीसरी एंट्री देखो आप, preference share capital account debit कर दिया sir, preference share capital account debit 1 lakh रुपए, क्योंकि सिक्योरिटी प्रीमियम मैं आपको दूंगा तो मैंने डेबिट कर दिया और मैंने अपनी एक लाइबिलिटी क्रिएट कर दी कि भैया तुम्हें जो देना है वो 1,10,000 देना है। अगली एंट्री में हमने क्या करा, preference share holder to bank करके हमने आपको क्या करा, पेमेंट कर दिया सर, ठीक है, पेमेंट कर दिया। अब यहाँ पे एक बात ध्यान रखना है कि जो आप ये प्रीमियम का पैसा है ना, ये पैसा आप ये पेमेंट कर चुके हो, ये एंट्री क्या है, ये एंट्री पेड करने की, ये एंट्री सर किसकी है सर, आपकी पेड करने की एंट्री है ना, पेड करने का पेमेंट किया है ये एंट्री। अब इसको हमें राइट ऑफ भी करना पड़ेगा। हर एक चीज की ना दो एंट्री होती है बेसिकली, एक ड्यू का एक ट्रांसफर का, इस तरीके से, तो इसको राइट ऑफ करना पड़ेगा। तो अभी आपने जब इसका प्रेफरेंस शेयर को पेमेंट किया तो आपने एंट्री के अंदर क्या किया है सर, इसको डेबिट किया है। मैं बोलूं यार इसको खत्म करो आप, और ये प्रेफरेंस शेयर कौन से वाला है, सिक्योरिटी प्रीमियम कौन से वाला है, मैं प्रेफरेंस शेयर बोल गया, सिक्योरिटी प्रीमियम कौन से वाला है, ये न्यू जो अभी लेटेस्ट लेटेस्ट बनाया है, न्यू वाला है। और न्यू आपने बनाया कैसे है, डेबिट करके। मैंने बोला इसको खत्म करना होगा आपको, तो इसको खत्म करने के लिए हमारे पास कहां कहां से सोर्सेस होंगे, यानी सर सीआरआर बनाने की सोर्सेस एक डिफरेंट मैटर है, और सिक्योरिटी प्रीमियम जो आपको राइट ऑफ करना है, जो आपने डेबिट किया है, उसको कैंसिल करने के लिए भी सोर्सेस आपको पता होना चाहिए। तो इसके लिए जो सोर्सेस है आपको सिक्योरिटी प्रीमियम को राइट ऑफ करने के लिए सोर्सेस की अगर मैं बात करूं तो लॉ कहता है सर सिक्योरिटी प्रीमियम को राइट ऑफ करने के लिए आप यहाँ पे जनरल रिजर्व भी इस्तेमाल कर सकते हो। नंबर दो, आप यहाँ पे सिक्योरिटी प्रीमियम का भी इस्तेमाल कर सकते हो। पॉइंट ये है यहाँ पे, यानी ये वाले चीजों को बनाने के लिए आप सिक्योरिटी प्रीमियम इस्तेमाल नहीं कर सकते, लेकिन सिक्योरिटी प्रीमियम का पेमेंट करने के लिए आप सिक्योरिटी प्रीमियम का इस्तेमाल कर सकते हो। तभी तो बोला था कि security premium payable on redemption can use for security premium, अगर कोई बैलेंस पड़ा हुआ है तो वो कर सकते हैं, जो कि आपको थ्योरी के अंदर मैं यही समझाने की कोशिश कर रहा था यहाँ पे देखिए कहता है प्रीमियम पेमेंट ऑन रिडम्पशन। देखो मैं आपको 10% एक्स्ट्रा दे रहा हूँ दस हजार रुपए, तो वो क्या है, premium payment on redemption. Company can redeem preference share either at par और at a premium. Preference share are redeem at a premium, then premium must be provided before the share are redeem. यानी हमें प्रीमियम प्रोवाइड करना है either out of company security premium account, अगर हमारे पास कोई पहले से सिक्योरिटी प्रीमियम है तो उसका इस्तेमाल कर लेंगे, या फिर आपके पास कोई भी out of profit of the company, या कंपनी के पास कोई भी प्रॉफिट पड़ा हो तो उसका इस्तेमाल किया जा सकता है। यानी मैं क्या बोल रहा था सर, मैं यही तो बोल रहा हूं कि आपके पास अगर कोई प्रॉफिट जनरल रिजर्व रखूं ना तो सब चीज आ जाती है, पी एंड एल आ जाता है, फ्री रिजर्व आ जाता है, सारे रिजर्व आ जाता है, ठीक है, और सिक्योरिटी प्रीमियम का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो मेरे वाले एग्जाम्पल को अगर आप ध्यान से देखो तो मेरे पास जनरल रिजर्व तो पड़ा हुआ है भाई, सिक्योरिटी प्रीमियम तो है नहीं। अब जनरल रिजर्व मेरे पास पड़ा हुआ है, कहाँ होगा, लाइबिलिटी में पड़ा होगा, इसको हमें यूज करना है। तो मैं क्या एंट्री करने वाला हूं, अगर मैं इसका इस्तेमाल करता हूं तो सिंपल देखो क्या होगा, general reserve account debit, general reserve account, और टू आ जाएगा हमारा सिक्योरिटी प्रीमियम। ये सिक्योरिटी प्रीमियम कौन से वाला है, मैं न्यू वर्ड लगा रहा हूं ताकि आपको याद रहे भैया ये वाला सिक्योरिटी प्रीमियम है, ये वाला न्यू लगा रहा हूं ताकि याद रहे आपको। और ये दस हजार कर दिया। सर ये किसकी एंट्री है, सिक्योरिटी प्रीमियम रिटर्न ऑफ करने की, being security premium return off. समझ में आई बात आपको? यानी दो चीजें डिफरेंट है, बच्चे मिक्स कर देते हैं कई बार। सीआरआर क्रिएट करना फेस वैल्यू के बराबर, वहां पे सिक्योरिटी प्रीमियम का इन्वॉल्वमेंट है क्या? नहीं है, वहां पे नहीं है। यानी इस वाले पोर्शन में क्या सिक्योरिटी प्रीमियम का इन्वॉल्वमेंट होगा? जवाब नहीं। लेकिन जब सिक्योरिटी प्रीमियम पेमेंट करने की बारी आएगी क्या वहां पे कर सकते हैं? जवाब है यस, किया जा सकता है। चलो एक और एग्जांपल देख लेते हैं, लास्ट एग्जांपल, इसके बाद सीधे सीधे बुक के क्वेश्चंस करना स्टार्ट करेंगे हम, ठीक है। तो आपको क्लियरिटी मिल जाएगी कि भैया ये चल क्या रहा है यहाँ पे। मैं इसको एक न्यू क्वेश्चंस में कराने की कोशिश कर रहा हूं, इसको हटा ही देते हैं, ठीक है, पूरा हटा दिया हमने। क्वेश्चन सेम रखा, company issue fresh issue at premium twenty percent, ठीक है ना। अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है सर, और मैं पूरा क्वेश्चन दोबारा लिख दूं या ये समझ में आ जाएगा? चलो टेन कर देते हैं, थोड़ा सा और कॉम्प्लिकेटेड करते हैं क्वेश्चन को।
अब मैं एक बार क्वेश्चन रिपीट कर दूं, कई बार होता है कि मैंने अपने हिसाब से तो लिख दिया लैंग्वेज में, बच्चे कुछ और इसका वर्ड ना निकाल ले। क्वेश्चन का कहने का मतलब है कि भाई मैंने प्रेफरेंस शेयर रिडीम करने हैं और जो प्रेफरेंस शेयर रिडीम करने हैं वो एक लाख रुपए के प्रेफरेंस शेयर हैं जिसको हमें रिडीम करने हैं, और इसको रिडीम मैं आपके एक लाख वापस तो करूंगा, साथ के साथ मैं आपको प्रीमियम पे भी वापस करूंगा, यानी दस परसेंट एक्स्ट्रा, यानी अल्टीमेटली आपको एक लाख दस हजार वापस करूंगा। और इसके लिए मेरे पास पहले से कुछ फंड पड़ा हुआ है बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में, दैट इज जनरल रिजर्व हमारे पास अस्सी हजार है और सिक्योरिटी प्रीमियम में हमारे पास लगभग लगभग आठ हजार रुपए पहले से पड़ा हुआ है, सॉरी छह हजार हमारे पास पहले से ही पड़ा हुआ है। कहाँ पे पड़ा हुआ है? सिक्योरिटी प्रीमियम में। नाउ हमने डिसाइड किया कि हम फ्रेश इशू कर देते हैं, और फ्रेश इशू जो करने जा रहे हैं दैट इज हम कितना करने जा रहे हैं सर? आठ हजार करने जा रहे हैं फ्रेश इशू। और जो फ्रेश इशू भी करेंगे वो हम साधारण फ्रेश इशू नहीं करेंगे, उसके ऊपर हम क्या लेने वाले हैं आपसे? प्रीमियम, यानी प्रीमियम पे रिडम्पशन भी है और फ्रेश इशू भी किस पे हो गया? प्रीमियम पे ही हो गया। तो यहाँ पे थोड़ा सा हम अगर हिसाब किताब लगाएं सर, तो हिसाब किताब लगाने में हमें जो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल के पैसे जो देने हैं दैट इज हमें देने हैं एक लाख प्रेफरेंस शेयर कैपिटल के, और इसके अंदर हमें इसको लौटाना क्या है? सिक्योरिटी प्रीमियम दस हजार। बहुत बच्चों को समझ में भी आ गया होगा, फिर भी मैं करके दिखा देता हूँ। अब दैट इज ये बन गया हमारा एक लाख। अब इसके दो टुकड़े हो जाएंगे, एक टुकड़ा फिर एक लाख का हिसाब अलग लेके चलना पड़ेगा हमें और दस हजार रुपए का हिसाब हमें अलग लेके चलना होगा। दैट इज अब एक लाख रुपए के लिए अगर मैं बोलूं कि भैया हमारे पास सबसे पहले तो फ्रेश इशू है, तो फ्रेश इशू से फ्रेश इशू से फ्रेश इशू समझ रहे हो ना, जो इक्विटी शेयर है, वहां से अस्सी हजार तो हमारा हो ही गया कंप्लीट। तो सर अस्सी हजार अगर यहां से हो गया आपका, तो आपको और अरेंजमेंट ज्यादा नहीं करना, आपको बीस हजार करना है। तो अगर मैं बोलूं कि एक काम करते हैं यार, सिक्योरिटी प्रीमियम से हम छह हजार पहले से पड़ा हुआ है वो ले लेते हैं, और जनरल रिजर्व से मैं ले लेता हूं चौदह हजार, तो ऐसे तो बीस हजार बन गए। क्या मैं ऐसे कर सकता हूं? तो जवाब है सर नहीं कर सकते, क्योंकि लॉ यही कह रहा है कि आप सिक्योरिटी प्रीमियम का इस्तेमाल ही नहीं कर सकते। तो इसका मतलब ये कॉम्बिनेशन तो गलत हो गया, ठीक है ना, यानी ये गलत हो गया। तो सर क्या कर सकते हो आप, सिर्फ और सिर्फ क्या ले सकते हो यहाँ पे, आपके पास ऑप्शन नहीं है, आपको लेना पड़ेगा क्या अल्टीमेटली जनरल रिजर्व, और वो भी पूरे बीस हजार रुपए लेना पड़ेगा आपको जनरल रिजर्व। ओके सर, इसके लिए अरेंजमेंट हो गया। आप, आपको इसके लिए भी अरेंजमेंट करना पड़ेगा। इसके लिए अरेंजमेंट करने के लिए लॉ ये कहता है कि सबसे पहले आप यूज करो सिक्योरिटी प्रीमियम, देन रिजर्व करो। तो पहले दस हजार के अरेंजमेंट के लिए हमारे पास सिक्योरिटी प्रीमियम ओल्ड वाला है, हमारे पास कितने हैं ओल्ड वाले? छह हजार, इसका इंतजाम हो गया। लेकिन अभी और भी पैसे की जरूरत पड़ेगी। कितने पैसे की जरूरत पड़ेगी? तो चार हजार फिर से मैं सिक्योरिटी प्रीमियम के चार हजार में ले सकता हूं।
पता है कहाँ से लेंगे ये? जो फ्रेश इशू कर रहे हैं वहाँ से आएगा ना, जो फ्रेश इशू कर रहे हैं वहाँ से चार हजार हमारे पास आ जाएगा, ठीक है ना। समझ में आ रहा है कौन सा फ्रेश इशू? ये जो पैसे आएँगे ना ये वाले प्रीमियम, तो दस हजार तो आठ हजार तो यहीं से प्रीमियम आ गए, तो आठ में से तो मैं चार यूज कर ही सकता हूँ। अब यहाँ पे एक दूसरा ऑप्शन भी बन सकता है कि सर आप यहाँ पे चाहो तो जनरल रिजर्व भी इस्तेमाल कर सकते हो, और आप अगर चाहते हो तो पूरे के पूरे दस हजार जनरल रिजर्व भी इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है ना। वो कॉम्बिनेशन आपके ऊपर है। लेकिन लॉ का कहना है कि भैया प्रायोरिटी सिक्योरिटी प्रीमियम को खत्म करो, क्योंकि सिक्योरिटी प्रीमियम को यूज करने की फ्रीडम नहीं है आपके पास। आप सिक्योरिटी प्रीमियम को लिमिटेड जगह पे यूज कर सकते हो, जो पाँच जगह बताया था सेक्शन 52 सबसेक्शन 2 में। कहाँ कहाँ? बोनस शेयर के लिए, बायबैक के लिए, प्रीलिमिनरी एक्सपेंस और अंडरराइटर कमीशन को रिटर्न ऑफ करने के लिए, रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर के लिए, और security premium payable on redemption of preference share के लिए यहाँ पे यूज कर सकते हो। इससे ज्यादा यूज नहीं कर सकते, तो इसको पहले इस्तेमाल करना चाहिए। तो हमारा एक ये, चलो ये तो बन गया, हम ना ये वाला ऑप्शन फॉलो करेंगे और वाले पे नहीं जा रहे हैं। अब हम क्या करें सर, करना क्या है, सिंपल सा है। सबसे पहले journal entry करते हैं। किसकी journal entry करेंगे? पहले अरेंजमेंट की, मतलब फर्स्ट एंट्री हमने सीआरआर बनाना है, that is general reserve to CRR, to CRR. और ये जनरल रिजर्व टू सीआरआर कितने का बनेगा? बीस हजार। क्या हम इससे कम का बना सकते थे? हमारे पास ऑप्शन ही नहीं था, ठीक है ना। नंबर दो, अब फ्रेश इशू कर दो, यानी मैं डायरेक्ट एंट्री कर रहा हूं। कुछ बच्चे कह रहे थे बैंक टू शेयर कैपिटल भी कर सकते हैं, share capital, equity share capital, मैं डायरेक्ट एंट्री कर रहा हूं। सर कितने रुपए? अस्सी हजार या एटी एट थाउजेंड, और अस्सी हजार यहां आएगा और टू में आ जाएगा हमारा that is security premium eight thousand. इस सिक्योरिटी प्रीमियम की मैं बात कर रहा कि हमारे पास सिक्योरिटी प्रीमियम आएँगे, जो देखो आ गए सिक्योरिटी प्रीमियम। तो हमारे पास जो टोटल सिक्योरिटी प्रीमियम है, एक तो पहले से हमारे पास पड़ा ही था और फिर और कुछ आए। पहले से कितना पड़ा हुआ था? छह, और कितने आए नए? आठ, तो टोटल फोर्टीन थाउजेंड हो गए हैं, जबकि हमें सिक्योरिटी प्रीमियम पेमेंट कितना करना है? दस, तो इजीली हम कर सकते हैं प्रीमियम से, ठीक है ना। नाउ थर्ड नंबर पे आपको क्या करना है सर, उनको बुलाना है, किसको? प्रेफरेंस शेयर होल्डर को। तो twelve percent preference share capital and security premium, और ये सिक्योरिटी प्रीमियम मैं लिख देता हूँ न्यू, एन डाल देता हूँ एन, ठीक है ना, ताकि आपको याद रहे ये वाला है, हालाँकि आपको एग्जाम में नहीं डालना ये। और प्रेफरेंस शेयर होल्डर, तो सर ये एक लाख और ये एक लाख दस हजार, यानी सॉरी दस हजार, और ये वन पॉइंट वन लाख आ गया, ठीक है ना। ये ड्यू का हो गया। पेमेंट करना है तो पेमेंट कर दीजिए, प्रेफरेंस शेयर होल्डर और to bank, preference share holder to बैंक। कितना करना है सर? एक लाख दस हजार और एक लाख दस हजार, ठीक है। यहाँ तक एंट्री हमें क्लियर है। अब सिक्योरिटी प्रीमियम को राइट ऑफ करना है, तो जो ये वाला सिक्योरिटी प्रीमियम है इसे मैं बोल देता हूँ एफ लिख देता हूँ इसके आगे, ठीक है ना, इसके आगे एफ लिख देता हूँ। एक एन वाला है या इसके आगे एन की जगह पे मैं आर लिख देता हूँ तो याद रहेगा ये रिडीमेबल वाला है, ठीक है, ये आर लिख दिया। एक है एफ फ्रेश इशू वाला, और इसके आगे कौन सा लिख देता हूँ सर? इसके आगे मैं लिख देता हूँ ओ, यानी ओल्ड वाला, ठीक है। तो हालाँकि मैं यहाँ पे दो तरीके से एंट्री करके दिखाऊँगा। एक तो हमें ये सिक्योरिटी प्रीमियम इस्तेमाल करना है, तो मैं करूँगा सिक्योरिटी प्रीमियम, ये ओल्ड वाला ले रहा हूं मैं, ठीक है ना, ओल्ड वाला कितना लोगे सर ओल्ड वाला? अब आपकी इच्छा है कि आप ओल्ड वाला छह हजार ले लो, या आपकी इच्छा है कि ओल्ड वाला सिर्फ दो ही हजार लो, क्योंकि आठ ये भी ले सकते हैं हम, ठीक है ना। तो ओल्ड वाला जो है वो छह हजार ले लिया। इसके बाद फिर से सिक्योरिटी प्रीमियम अभी जो मिला है फ्रेश इशू वाला, उसमें से ले लेते हैं अकाउंट, कितने ले लेते हैं उसमें से? चार हजार। और जो हमने सिक्योरिटी प्रीमियम राइट ऑफ करना है टू सिक्योरिटी प्रीमियम, वो कौन से वाला है सर? रिडीम्पशन वाला, कितने? दस हजार। यहाँ पे बच्चे बहुत परेशान होते हैं इस बात को लेके, सर सिक्योरिटी प्रीमियम डेबिट भी कर रहे हो और क्रेडिट भी कर रहे हो। आपको समझना होगा, जो हमने पेमेंट किया है सिक्योरिटी प्रीमियम रिडम्पशन के टाइम पे, तो डेबिट किया था तो उसको क्रेडिट करके कैंसिल कर रहे हैं, और इसका इंतजाम कहाँ से किया? पुराने सिक्योरिटी प्रीमियम जो हमारे पास क्रेडिट था तो उसको डेबिट करके कर रहे हैं। इसको आप कंसोलिडेट यानी एक एंट्री भी कर सकते थे, कंबाइन एंट्री कर सकते थे। सर क्या कंबाइन एंट्री होगा sir? Simple S P to S P कर दीजिए और दस हजार रुपये लिखिए, टेंशन खत्म। यहाँ पे ओल्ड और न्यू कुछ करने की जरूरत नहीं है, आगे हम एंट्री में इसी तरीके से लेके चलेंगे। एग्जामिनर खुद कैलकुलेट कर लेगा कौन सा लिया कौन सा नहीं लिया, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा हमारा एक क्वेश्चन बन जाता है जिसके अंदर सिक्योरिटी प्रीमियम भी आ जाता है। यहां तक बताओ किसी स्टूडेंट को डाउट, यानी बेसिक बेसिक फंडा आपने समझ लिया कि रिडम्पशन करने से पहले क्या रूल एंड रेगुलेशन फॉलो करने हैं। अब इसके अंदर क्या क्या ऐड हो सकता है सर? इसके अंदर बोलेगा security premium minimum number of shares issue करो, फ्रेश इशू के ऊपर बोलेगा ना मिनिमम। दूसरा बोलेगा आपने कोई इन्वेस्टमेंट बेच दिया है तो वहां पे लॉस या प्रॉफिट होगा तो उसको भी जनरल रिजर्व में कंसिडर करना है। तीसरा बोला जा सकता है कि आपको जितने फंड की रिक्वायरमेंट है उतने ही फ्रेश इशू करो, ठीक है ना। अब यहाँ पे तो ऐसा नहीं था, फंड की रिक्वायरमेंट कितनी है, अगर देखा जाए तो हमारे पास पैसा कितना आया था, सिर्फ और सिर्फ एक दस आया था, सॉरी एटी एटी आया था ना पैसा तो, लेकिन हमने बैंक से पेमेंट कितना किया, तो अब बाकी के पैसे कहाँ है सर, थे तो नहीं, फिर कैसे पेमेंट कर दिया? तो अजम्पशन होता है हमारे बैंक में खूब सारा पैसा है, लेकिन अब क्वेश्चन आएगा, बोलेगा बैंक में कम पैसे हैं, आप उतने ही नंबर ऑफ शेयर इशू करो जिससे कि आप उसकी पेमेंट कर पाओ। तो कुछ एक छोटे छोटे से पॉइंट्स इसमें जुड़ता जाएगा, तो वो हम देखेंगे। यहां तक हर किसी को क्लियर है सर? प्रीमियम टेन परसेंट दो बार लिखा हुआ है, टेन परसेंट दो बार लिखा हुआ है, बिल्कुल। ये वाला टेन परसेंट भाई साहब रिडम्पशन वाला है, ये टेन परसेंट जो है ना वो रिडम्पशन वाला है, और ये टेन परसेंट आपका फ्रेश इशू वाला है, ठीक है ना। दोनों अलग अलग चीजें। जो मैं शेयर्स को बेचूँगा नए वाले उसके ऊपर दस परसेंट लूँगा, और जो प्रेफरेंस शेयर आपके वापसी करूँगा उस पर दस परसेंट में रिटर्न करूँगा। इसका मतलब ये है।
बताइए यहाँ तक कोई डाउट? हाँ किसका? हम्म हम्म फ्रेश इशू से कर सकते हो, लॉ कभी भी नहीं बोलेगा, लेकिन हमें क्वेश्चंस को थोड़ा सा टेक्निकल समझदारी के हिसाब से भी करना चाहिए, क्योंकि हम अपने रिजर्व को बचा के रखना चाहते हैं अपनी कंपनी के स्ट्रेंथ के लिए। तो फ्रेश इशू से जब काम बन रहा है तो वो नहीं लेंगे, कर सकते हैं। वैसे हम चाहते तो ये एसपी टू एसपी नहीं करता, मैं जनरल रिजर्व से सीधा दस हजार निकालता और टू सिक्योरिटी प्रीमियम कर देता, सिक्योरिटी प्रीमियम का बैलेंस पड़ा रहने देते हैं, हो सकता है, लेकिन टेक्निकली अगर देखा जाए तो आपकी प्लानिंग अच्छी नहीं चल रही फिर अकाउंट्स के फंड की, तो वो सब चीज़ें सोचना पड़ता है। और एग्जामिनर ये चीज़ें जानना चाहता है कि स्टूडेंट ये नहीं कि सिर्फ journal entry कर रहा है और इन अमाउंट को कैसे यूटिलाइज कर रहा है, ये भी देखना चाहते हैं। अगर एसपी राइट ऑफ जीआर से करें तो चेंज क्या होगा? कुछ नहीं चेंज होगा। अगर एसपी को आप जीआर से करते हो, मैं इधर से कर देता हूँ, बस जीआर और टू एसपी कर दोगे, दैट्स इट, खत्म। यहाँ पे दस हजार आ जाएगा और यहाँ पे दस हजार आ जाएगा ये, और ठीक है।